हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Ashish motohub में। आज हम बात करने वाले हैं Mg Astor के बारे में। अपने segment की मिड साइज SUV है, सीधे कॉम्पिटिशन देती है Hyundai Creta, Kia Seltos, Grand Vitara जैसी गाड़ियों को। starting price की बात की जाए तो नौ लाख अट्ठानवे हज़ार एक्स शोरूम से इसका बेस वेरिएंट स्टार्ट होता है और टॉप चला जाता है सत्रह लाख नब्बे हज़ार एक्स शोरूम तक। अभी आपके सामने Mg Astor का latest launch 100 year limited edition variant खड़ा हुआ है, जिसके अंदर आपको पूरी गाड़ी ग्रीन कलर की देखने को मिलेगी। MG जो है 100 ईयर अपने सेलिब्रेट कर रही है, इसीलिए नया वेरिएंट लेके आई है। तो आज इसी के बारे में हम कंप्लीट डिटेल में बात करेंगे, इसके एक्सटीरियर से लेकर इंटीरियर तक, इंजन, फीचर्स, then price के बारे में। तो इस Mg Astor के अंदर आपको 6 एयरबैग, 17 इंच के व्हील्स, टॉप में चले जाएंगे तो वहाँ पे आपको एडास जैसे सेफ्टी फीचर्स मिलते हैं। इंटीरियर के अंदर आपको 10 इंच का टच इंफोटेनमेंट सिस्टम, वेंटिलेटेड और इलेक्ट्रिक सीट देखने को मिल जाती है। वॉइस कमांड आपको यहाँ पे देंगे ना तो इसके सनरूफ वगैरह ओपन हो जाएगी। तो आज इसके बारे में हम डिटेल में बात करेंगे, क्या कुछ चेंजेस हुए हैं इस limited edition variant के अंदर। की की बात की जाए तो ऐसे कुछ आपको स्मार्ट की मिलेगी, जिसके अंदर आपको ऐसे कुछ काफ़ी बढ़िया शानदार सी की मिलती है। लॉक अनलॉक, बूट अनलॉक करने का बटन मिलेगा, MG की ब्रांडिंग मिलती है। जो सेकेंडरी वाली की है वो भी आपको यहाँ पे स्मार्ट की दी जा रही है। अब वेरिएंट्स की बात की जाए तो यहाँ पे आपको sprint, shine, select, sharp pro और सेवी प्रो ये मिल जाते हैं आपको वेरिएंट। अब चलिए बात करते हैं गाड़ी के फ्रंट प्रोफाइल से, फिर चलेंगे इसके इंटीरियर के अंदर। सेंटर में आपको मिलती है MG की ब्रांडिंग, MG का लोगो जो कि देखने में काफ़ी प्यारा लग रहा है। जो इसकी ग्रिल है वो भी आपको ग्लॉसी ब्लैक फिनिश में मिलेगी। 360 कैमरा भी आता है इस Mg Astor के अंदर। तो ये हो गए फ्रंट के Looks. 180 मिलीमीटर का है ग्राउंड क्लियरेंस, मतलब इस segment के हिसाब से ठीक ठाक यहाँ पे दिया जा रहा है। अगर हेडलैम्प्स की बात की जाए तो यहाँ पे आपको पूरा एलईडी सेटअप देखने को मिल जाता है। एलईडी डीआरएल है, उसी के अंदर आपको मिलती है टर्न इंडिकेटर की प्लेसमेंट। बाकी इनका थ्रो आपको काफ़ी बढ़िया सा मिलने वाला है, उसकी कोई भी दिक्कत नहीं है। नीचे आपको हेलोजन में फॉग लैम्प्स दिए जा रहे हैं। ये तो हो गई फ्रंट फेसे की बात। अगर बोनट की बात की जाए तो वहाँ पे आपको काफ़ी कट्स एंड क्रीजेस, ऊपर आपको डुअल वाइपर विद वॉशर का सेटअप। अगर रूफ की बात की जाए तो वहाँ पे आपको पैनोरामिक सनरूफ मिलती है, रूफ रेल्स है और पीछे आपको मिलता है शार्क फिन एंटीना। फ्रंट के बाद आप चलेंगे हम साइड प्रोफाइल की तरफ। तो साइड से देख लीजिए, ऐसे कुछ आपको यहाँ पे शानदार से Looks मिलने वाले हैं। डायमेंशंस की बात की जाए तो तैंतालीस सौ तेईस एम एम लेंथ है, अट्ठारह सौ नौ एम एम इसकी विड्थ है और सोलह सौ पचास एम एम आपको हाइट देखने को मिल जाती है। यहाँ पे आपको 17 इंच के ब्लैक फिनिश में एलॉय ऑफर किए जा रहे हैं रेड कलर के कैलिपर के साथ में। MG की ब्रांडिंग, MG का लोगो सेंटर मिलता है। इतना कुछ मिल जाता है आपको। सस्पेंशन का ट्रेवल, ऊपर आपको क्लैडिंग वगैरह दी जा रही है। और जो यहाँ पे आपको टायर्स मिल रहे हैं वो गुड ईयर के रहेंगे। और अगर टायर सेक्शन की बात की जाए तो दो सौ पंद्रह पचपन आठ सत्रह का देखने को मिल जाएगा। ये तो हो गई व्हील्स की बात। अब बात करते हैं इसके आउटसाइड मिरर्स की, जो आपको मिलने वाले हैं auto foldable glossy black finish में है। इलेक्ट्रिक वे आप इनको फोल्ड भी कर सकते हैं, एडजस्ट भी कर सकते हैं। टर्न इंडिकेटर की प्लेसमेंट यहाँ पे है और यहीं पे आपको मिल जाती है कैमरे की प्लेसमेंट। ये तो हो गई ओ आर एम्स की बात।
एंड अंदर का ये इंटीरियर काफ़ी प्यारा लग रहा है, इसको भी आगे प्रॉपर कवर करेंगे। इसके जो डोर हैंडल्स हैं आपको यहाँ पे मिलने वाले हैं बॉडी कलर एंड इसके अंदर आपको क्रोम ट्रीटमेंट भी देखने को मिल जाएगा। रिक्वेस्ट सेंसर है, दोनों साइड आपको मिलता है। एंड ऊपर की रूफ देख लीजिए, यहाँ पे पैनोरामिक सनरूफ, रूफ रेस और पीछे आपको दिया गया शार्क फिन एंटीना। बी पिलर आपको मिलेगा मैट फिनिश में। पच्चीस सौ पचासी एम एम का यहाँ पे व्हील बेस है और चारों पहियों में आपको मिलती है डिस्क ब्रेक, मतलब ऑल फोर डिस्क ब्रेक मिल रही है। ये काफ़ी अच्छी चीज़ है जिससे कि ब्रेकिंग जो है काफ़ी इंप्रूव हो जाती है। अब चलेंगे हम इसके रियर प्रोफाइल की तरफ और रियर से दिखाएंगे आपको इसके एक्सटीरियर Looks. तो रियर से देख लीजिए, ऐसे कुछ आपको यहाँ पे दिखने वाली है। भाई ये ग्रीन कलर ना लाइट के अंदर काफ़ी बढ़िया सा लगेगा रोड पे जब आप इसको लेकर चलेंगे। एंड एक एक चीज़ के बारे में बात करते हैं तो ऊपर आपको shark fin antenna, roof rail, sunroof, यहाँ पे spoiler, high mast stop lamp, wiper defogger, MG की ब्रांडिंग, astor की बैजिंग। एंड नीचे देखेंगे तो यहाँ पे आपको तीन रिवर्स पार्किंग सेंसर्स दिए जा रहे हैं। यहाँ पे देख लीजिए ये कैमरे की प्लेसमेंट। अब बात करते हैं इसके टेल लैम्प्स की, जो आपको यहाँ पे एलईडी ही मिलेंगे। टर्न इंडिकेटर की प्लेसमेंट भी आपको यहीं पे देखने को मिल जाती है। देखने में ओवरऑल इसका डिजाइन काफ़ी अच्छा सा लग रहा है। नीचे देखेंगे तो यहाँ पे आपको रिफ्लेक्टर की प्लेसमेंट। और अब चलिए इसका बूट ओपन करते हैं तो इसको ऐसे प्रेस करके आप अपने बूट को एक्सेस कर सकते हैं। अगर बूट स्पेस की बात की जाए तो चार सौ अट्ठासी लीटर का बूट स्पेस यहाँ पे दिया जा रहा है, मतलब अच्छा खासा स्पेस है। स्पेस की कोई भी दिक्कत यहाँ पे नहीं होने वाली है। ऊपर आपको मिलती है पार्सल ट्रे, सिक्सटी फोर्टी रेशियो में इसकी सीट फोल्ड हो जाएंगी। अंदर आपको बूट लाइट भी देखने को मिल जाती है। अगर नीचे की बात की जाए तो ये देख लीजिए भाई पूरा स्पेस। यहाँ पे आपको मिलता है स्पेयर व्हील, टूल किट वगैरह सब कुछ आपको यहीं पे देखने को मिल जाएगी। ये व्हील जो है आपको मिलने वाला है सोलह इंच का। इंजन भी आपको यहाँ पे दो तरह के देखने को मिलते हैं। 1.5 लीटर का पेट्रोल इंजन जो निकाल के देता है 110 bhp की पावर और 144 Nm का टॉर्क। इसके अंदर जो दूसरा इंजन आता है वो है टर्बो, 1.3 लीटर का टर्बो इंजन 140 bhp और 220 Nm का टॉर्क निकालता है। माइलेज की बात करें तो 14 से 15 तक आप इससे निकाल सकते हैं। तीन साल और साठ हज़ार किलोमीटर की वारंटी मिलती है, आप इसको एक्सटेंड भी करवा सकते हैं। यहाँ से डलवाएंगे आप पेट्रोल, मिल जाती है आपको 48 लीटर की टैंक कैपेसिटी। एंड यहाँ पे आपको सॉफ्ट टच फिनिश भी देखने को मिलती है। ऊपर आपको डोर ओपनर, सिल्वर इंसर्ट्स, यहाँ पे पूरे में फैब्रिक फिनिश, पाउडर के कंट्रोल्स, नीचे स्पीकर की प्लेसमेंट, कुछ स्पेस, इतना कुछ यहाँ पे आपको मिलने वाला है। लेग रूम, लेदर की सीट्स आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगी, पूरी ब्लैक फिनिश में है। और पीछे देखेंगे आपको तीन तीन हेडरेस्ट मिलते हैं जो कि एडजस्टेबल रहने वाले हैं। सिक्स एयरबैग आपको मिलेंगे और बाकी लेदर की अपॉल्स्ट्री देखने में काफ़ी शानदार लग रही है। अब चलिए अंदर बैठते हैं और अंदर से बैठ के पूरा स्पेस चेक करते हैं। तो आगे वाली सीट मैंने अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर ली है और स्पेस देख लो, knee room, leg room, under thigh support भी आपको काफ़ी बढ़िया सा यहाँ पे मिलने वाला है। यहाँ पे सीट्स में आपको पॉकेट देखने को मिल जाएंगी। सेंटर की बात की जाए तो यहाँ पे रियर एसी वेंट्स मिलते हैं रियर पैसेंजर्स के लिए। यहाँ पे आपको चार्जिंग पॉइंट्स भी देखने को मिल जाएंगे, यूएसबी चार्जिंग पोर्ट आपको दिए गए। सेंटर में आपको मिलता है आर्म रेस्ट और इसके अंदर आपको कप होल्डर भी दिए जा रहे हैं जो कि कवर हो जाते हैं। इस तरह आप इसको कवर भी कर सकते हैं।
अब चलिए इसको अपनी जगह पे लगा देते हैं। एंड ऊपर देखेंगे तो यहाँ पे आपको मिल जाता है ग्रैब हैंडल, यहाँ पे लाइट्स हैं, ऊपर आपको पैनोरामिक सनरूफ, और ये रहा भाई इसका फ्रंट डैशबोर्ड, देखने में काफ़ी प्यारा लग रहा है। एंड अभी आप देख रहे हैं सीवीटी ट्रांसमिशन को, आप इसको मैनुअल में भी ले सकते हैं। सामने की तरफ आपको 10 इंच का टच इंफोटेनमेंट सिस्टम मिलता है। ये सारी चीज़ें हम अंदर फ्रंट ड्राइवर सीट पर बैठ के कवर करने वाले हैं। तो यहाँ पे आपको मिलता है request sensor, keyless entry, chrome treatment. Door trim की बात की जाए तो सेम आपको मिलने वाला है रियर की तरह ब्लैक फिनिश में, और ब्लैक होने की वजह से काफ़ी प्रीमियम लगता है ये। एंड ऊपर डोर ओपनर के पास देखेंगे तो सिल्वर इंसर्ट्स देखने को मिल जाते हैं। अगर इसको पास से दिखाऊं तो यहाँ पे आपको ये डोर ओपनर, लॉक अनलॉक के बटन, उसी के बगल में आपको यहाँ पे चारों पाउंडों के कंट्रोल्स, लेदर फिनिश, नीचे कुछ स्पेस, स्पीकर की प्लेसमेंट, ऊपर ट्विटर की प्लेसमेंट, फ्रंट कैबिन में इतना कुछ आपको यहाँ पे स्पेस मिलने वाला है। और बाकी जो आपको सीट्स आगे वाली मिल रही हैं वो इलेक्ट्रिक सीट्स आपको मिलेंगी। ये इसका फ्रंट डैशबोर्ड देख लीजिए, काफ़ी शानदार लगता है। इसके अंदर आपको वॉइस असिस्टेंट भी मिलता है। यहाँ पे ओ आर बी के कंट्रोल्स, नीचे आपको फ्यूल कैप और बोनट खोलने का लीवर, सी वी टी के पैडल्स, और भाई ये रहे इसकी सीट्स, काफ़ी शानदार लग रही हैं। यहाँ पे देख लीजिए 100 ईयर की आपको बैजिंग देखने को मिल जाएगी। इलेक्ट्रिक सीट्स हैं, आप इनको 6 वे एडजस्ट कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। आप चलिए अंदर बैठते हैं और ये रही इसकी की, जिसको हम रखेंगे साइड में, बिकॉज यहाँ पे आपको मिलता है engine start and stop button. और डोर को पहले करते हैं क्लोज। तो ये देख लो इसका फ्रंट डैशबोर्ड, भाई देखने में काफ़ी प्यारा लग रहा है, काफ़ी प्रीमियम फील करेंगे आप इसके अंदर बैठने के बाद। साइड में आपको बटन मिलता है जिसके थ्रू आप अपनी गाड़ी को स्टार्ट कर सकते हैं। तो ये दिया गया है इसका engine start and stop button. जैसे आप इसको प्रेस करेंगे तो यहाँ पे आपको फुली डिजिटल क्लस्टर देखने को मिल जाएगा। एक तरफ आरपी मीटर, एक तरफ स्पीडोमीटर, बीच में आपको एमआईडी, जिसके अंदर आपको सारी इन्फॉर्मेशन देखने को मिल जाती है। इस बटन के थ्रू आप सारी इन्फॉर्मेशन देख सकते हैं। Trip A, trip B, mileage, range और टीपीएमएस भी आता है इसके अंदर। ये रहा इसका स्टीयरिंग, पूरा लेदर फिनिश के साथ में है। साइड में आपको मल्टीमीडिया के कंट्रोल्स, कॉल के कंट्रोल्स, इधर आप देखेंगे तो आपको एमआईडी के सारे बटन देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पे आपको दिया जा रहा है क्रूज कंट्रोल का लीवर, और यहाँ पे वाइपर के कंट्रोल्स, और इधर आपको मिलते हैं हेडलैम्प के सारे कंट्रोल्स। एंड इस लीवर के थ्रू आप अपनी स्टीयरिंग को टिल्ट ऊपर नीचे एडजस्ट कर सकते हैं। चलिए इसको कर देते हैं लॉक। अब बात करते हैं गाड़ी के सेंटर कंसोल की। तो ऊपर आप देख लो भाई वॉइस असिस्टेंट आपको मिलता है। आप अपने मतलब आप बोल के जो है सनरूफ को ओपन कर सकते हैं, टेम्परेचर वगैरह को घटा बढ़ा सकते हैं। तो ये आपकी सारी चीज़ें, आपकी सारी बातें मानता है। एंड नीचे देखेंगे तो यहाँ पे आपको एसी के वेंट्स, हैजल लाइट का स्विच मिलेगा, और उसी के नीचे आपको मिलता है 10.25 इंच का टच इंफोटेनमेंट सिस्टम, जिसके अंदर आपको Android Auto, Apple CarPlay, Bluetooth, USB, ये सारी चीज़ें देखने को मिल जाती हैं। इसके अंदर 360 डिग्री कैमरा भी आता है, जिसका व्यू आप देख सकते हैं। और इसका कैमरा थोड़ा सा क्लियर कर देना चाहिए, थोड़ा सा और बेटर हो जाएगा तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। 4 स्पीकर्स आपको मिलते हैं, जिसका साउंड आउटपुट काफ़ी बढ़िया सा हमें यहाँ पे मिलने वाला है।
एंड नीचे देखेंगे तो आपको सारे बटन मिलेंगे इसको कंट्रोल करने के लिए। एसी के सारे कंट्रोल्स आपको यहीं पे दिए गए हैं। यहाँ पे आपको 12 वोल्ट का चार्जिंग आउटलेट देखने को मिलता है एंड वायरलेस चार्जिंग पैड है। यहाँ पे आपको AC ports, hill descent control और आगे वाली सीट्स आपको जो मिलती हैं वो वेंटिलेटेड हैं, उसके सारे बटन आपको मिलेंगे। यहाँ पे देख लीजिए ये सीवीटी ट्रांसमिशन, आप इसको मैनुअल में भी ले सकते हैं। एंड पीछे देखेंगे तो यहाँ पे आपको electronic power brake, auto hold का बटन देखने को मिल जाता है। एंड यहाँ पे आपको दो कप होल्डर्स, ये इसका आर्मरेस्ट, इसके अंदर भी आपको अच्छा खासा स्पेस देखने को मिल जाएगा, काफ़ी डीप है ये। एंड विजिबिलिटी की बात की जाए तो वो भी आपको काफ़ी बढ़िया मिलती है astor के अंदर। बम्पर टू बम्पर आप इसको ड्राइव कर पाएंगे। इधर सनवाइजर में आपको देखेंगे तो मिरर मिलता है कवर के साथ में। यहाँ पे ऑटो डिमिंग IRVM, यहाँ पे आपको सेंटर में लाइट्स के कंट्रोल देखने को मिल जाएंगे जो कि LED रहने वाली है। और उसी के बीच में आपको मिलता है सनरूफ का बटन, यहाँ से आप अपनी पैनोरामिक सनरूफ को ओपन कर सकते हैं। और इधर देखेंगे तो सेम आपको मिरर दिया जाता है सनवाइजर के अंदर। तो ये हो गई पैनोरामिक सनरूफ, इसके ब्लाइंड को भी आप बंद कर सकते हैं। 6 एयरबैग आपको यहाँ पे मिलते हैं सेफ्टी के पर्पज़ से। ये तो हो गई पूरे इंटीरियर की बात। अब चलिए गाड़ी को ऑफ करते हैं, बात करते हैं इसके सेफ्टी फीचर्स और प्राइसिंग की। तो इसके अंदर आपको ABS with EBD, brake assist, central locking, power door locks, child safety locks, anti theft alarm, seat belt warning, engine immobiliser, traction control और यहाँ पे आपको दिए जा रहे हैं 6 एयरबैग। प्राइसिंग की बात की जाए तो अभी आप देख रहे हैं 100 ईयर limited edition variant को मैनुअल में लेंगे तो 14,81,000 एक्स शोरूम और 17,10,000 आपको ऑन रोड पड़ने वाली है। अभी आपके सामने CVT ट्रांसमिशन खड़ा हुआ है, 16,08,000 एक्स शोरूम और लगभग 18,60,000 रुपए की आपको ये ऑन रोड लखनऊ पड़ने वाला है CVT ट्रांसमिशन। तो ये थी Mg astor, कैसी लगी आपको नीचे कमेंट्स में जरूर बताइएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।